नमस्कार दोस्तों वेवार्टिस चैनल में आपका स्वागत है मैं दीपक आज फिर से एक नए वीडियो लेकर आया हूँ ये वीडियो बहुत लोगों ने बनाया है लेटेंसी पर आपने थर्मनिल देखके समझ लिया होगा कि इस चीज़ का वीडियो है आए देर ना करते है सुरू करते हैं कुछ लोगों को यह परशानी होती है कि QS 13 में यानि QS 13 में अशर हमको लेटेंसी आ रही है और समझ में नहीं आ रहा है इसको कैसे दूर करें और वही क्यूवेस 5 में हमको नहीं आ रही है हमको दूश चार दिन पहले यह call आया था तो थोड़ा मैं video इसके लिए sorry और आज मैं मुझे time मिला है तो मैं बना रहा हूं इसको तो हम लोग latency के भी सहे में हम लोग latency के उपर हम लोग बातचित करेंगे और समझे गहें कि इसको दूर कैसे किया जा सकता है क्यों latency आता है और क्यों नहीं आता है यह ना तो इसी को हम हम लोग मद्दे नज़र रखते हुए हम लोग यहां पर सबसे पहले क्या करेंगे एक भोकल का एक कोई र है कि चलिए। है है ज्यक कि बना लिया हमने हमने अब यहां पर देखिये होता क्या है कि हम लोग जब किसी को कुछ पॉत करते हैं, की सिंगर रिकॉर्ड करते हैं, सब्सक्राइब रेकार्थ क्या करते हैं किसी सिंगर से गवाकार्थ हैं, मतलब बहुत जिनको नहीं पता है जो हमारे वीवर है या कुछ नए बैक्ति है जो अभी मतलब कुछ समय से इस्टूडियो चला रहे हैं कोशिच कर चलाने का किसी तरह अभी तो उसमें क्या होता है ना कि वह क्या करते हैं जब सिंगर जब गाता है तो वह क्या करते हैं धेर सारा इफेक्ट पहले ही डाल देते हैं और उसके बाद गवाते तो होता क्या है उससे की इफेक्ट पढ़ने से लेटेंसी जो है वह बढ़ जाता है इसको दो तरह से खतम किया जा सकता है मतलब मैनेज किया जा सकता है दो तरह से पूरी तरह से तो ये दो तरीका कैसे कैसे हैं कौनकों से दो तरीका है वो ये हम लोग सीखेंगे जागे तो उसके लिए सबसे पहला जो ट्रीक है सबसे पहले आप अपना बफर साइज जो है वो आप सही कर लिए जैसे कि म शूडियो शेटप जो नीचे होता है इसमें आना है और यहां देखिए आपका जिजु जो भी इंटरफियस और इंटरफियस होगा वह आपको यहां आडियो सिस्टम में यहां पे शो कर जाएगा बहुत सारे ठीक है तो यहां महां है मेरा तीस पे हम मैंने क्लिक किया उसके बाद कंट्रोल पैनल जो है कंट्रोल पैनल इसमें आना है कंट्रोल पैनल में आने के बाद आपको ध्यान देना है यहां देखिएगा कि हमारा जो यहां पे हमारा सेलेक्शन सही होना चाहिए हमारा साउन कार्ट जो है वह यहां पर selection है ठीक है उसके बाद हमारा यह देखिए buffer size है इसी के बारे में बात कर रहा था ठीक है यह buffer size है तो buffer size में होता क्या है कि जैसे कि माल लेजे अभी इसको बंद करते हैं अभी माल लेजे मैंने monitor को on किया यह monitor बटन है इसको हमाने on किया अभी देखिए मेरा जो आवाज आपके पास आ रहा है, मैं थोड़ से आवाज में बढ़ा देता हूं, आवाज जो आपको मिल रही है, वो किलियर मिल रही होगी, मतलब कोई लेटेंसी बगेरा नहीं होगी, है ना, लेकिन जैसे ही मैं इसका बफर साइज चेंज करता हूं, इसको नीचे लाता जीन एगा मालिजह आपके जो आपका जो system में इसमें हो सकता है कि आप को पांनी सो बारा पर set होगा पहले को आपको नहीं पता करने को और देखिए यह क्या अगे सा आगे पीछे हो एगा है ना द्वर ऑबाज हो गया तो इसे हम लोग क्या कर सकते हैं जैस Texas की मा लिजए आपको पान्सो बारा पर है या जो भी है यहां लोग देख लेंगे जितना भी रहेगा तो अभी पान्सो बारा है उसके बाद हो सकता है कि इसको एक मिनट आप यहां करके देखिए तीनसो चौरासी पे करके देखिए अगर चींसो चौरासी पे अगर आपका सही हो जाता है तो देखिए मेरा कुछ है हर्द तक हम इतना में काम कर सकते हैं इतना अभी दिख रहा है मतलब बहुत ही लेटेंसी नहीं है मेरे कंप्यूटर में अभी आप सुन रहे हों आपको पता नहीं क्या सुनाई कर रहा होगा मतलब सुनाई कर रहा होगा जो भी हो हमको कॉमेंट कीजिएगा तो उसके बाद अगर इसमें भी नहीं होता है तो आप 256 पर जाइए सेंपल 256 पर मैं 256 तक लाश्ट हम करते हैं यहां पर अदोके कर दिया अब देखें एक दम लेटेंसी नहीं है पांच पैसावर नहीं एक सेकंड भी लेटेंसी नहीं है जिस तरह से मैं बोल रहा हूं उस से साउंड भी आ रही है है ना तो इसमें क्या है कभी कभी माल लीजे माल लीजे इतना पर भी आपको नहीं जाता है तो आप हाडली लास्ट हाडली 128 तक जा सकते हैं आप लेकिन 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 इसमें थोड़ा सा पोल्ट है देखें मैं कर देता हूं इसको मैंने कर लिया और यह किलियर हो गया यानि कि जो संभावना थी कि एक परसेंट हो सकती थी वह भी खतम हो गई होगी लेकिन दोस्तों यह वोकल के लिए ठीक है नो डॉड़ आप कर सकते हैं लेकिन क्या होता है न कि जब आप यहां पे कोई कि न ही अंधोलीटई एस्टूमेंट ट्रैक जो हम लोग लेते हैं और जो लोग मेडी बनात है मेडी रीकॉussa कर ने के बाद जब उसको हम जब आपको असक्ता है प्रॉब्लम आ सकती है प्रफॉब्लम यह यह नहीं कि मतलब हो इधर से ऊधर हो गया ऐसा कुछ नहीं लेकिन उसके क्वालिटी में फर्क पर जाएगा वह अच्छा साउंड मतलब थोड़ा सा जो क्वालिटी होना चाहिए वह ऐसा होगा नहीं ठीक है तो आप ध्यान दिजिए कि जब आप यह रिकॉर्ड करने के बाद माले जब मेडिय अगर रिकॉर्ड कर रह आईएगा और इसको जो है बफर साइज को आप कम से कम 256 पर लाकर कर दिएगा इससे क्या होगा उसके बाद जब आप कॉन्वर्ट किजिएगा तो क्वालिटी जो है वह सही आएगा ठीक है यहां तक आपको समझ में आ गया होगा उमेद रखता हूं मैं कि आपको यहां त दूसरा कारान यह हो सकता है दोस्तों यह होता है कि मालीजे हम अभी खोले हैं तो फिर हमको ज्यादा आइडिया तो होगा नहीं कोई भी चीज करते-करते अनुभव होता है तो इसमें क्या है कि मालीजे आपने किसी सिंगर से गवाया और वो उसको साधा गाने पर उसको अच्छा नहीं लगा तो आपको आपने बहुत साथ लगा लिए जैसे कि मैं टेस्टिंग के लिए मैं आपको दिखाने के लिए यह इफ्यक्त मैं यूज कर रहा हूं ठीक है म अपना प्लगिंग है यह यह आपको देख सकते हैं देखने में कुछ इस तरह सही लगेगा ठीक है यह हो गया इसके बाद इसको मैं कट कर देता हूं और एक कंप्रेसर में ले लेता हूं कंप्रेसर इसके बाद बाद में क्या करता हूं एक लिमिटर ले लेता हूं करते हैं, करते हैं, करते हैं, कि नगचैने करहें का अप्रादय का अदया हैं? ऑफ समय वहुंग कि अप्रादय है मैं ले लिया इतना होने के बाद थुरा सा दीलेए इधर मैं एड कर देता हूं सेन में देले एड कर देते हैं यहाँ है पर एक रिपॉप पहले लिया रिपॉप फासा है गोगवने कलिया सरासै ज़ अजयाना हाइलो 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 जפक complaining हाण हाईलो हाईलो, हाई सुरू एक दील एक दील एस दील है नूँ जी है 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 आधन के फाले皆んな आध रदजिखना wal Да अ क्र अ किर दो एक गालनी स्वाध्याती थीपटीट झाल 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 कि मैं अभी आपको दिखाने के लिए आप पढ़िया सेट कर लीजेगा ठीक है हाई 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 चेक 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 हाई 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 चलिए इतना हो गया अभी देखिए मेरे सिस्टम में अभी अतना लेटेंसी तो आ नहीं रहा है लेकिन आप लोग जब इस्तेमाल किजिएगा कुछ किनी के सिस्टम में लेटेंसी बहुत ज्यादा आती है है ना जैसे मालेजी मैं इसको यहाँ पर अगर मैं करना चाहूं तो लेटेंसी लाने के लिए रिखाने के लिए मुझे लाना होगा लेटेंसी हलो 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 पता नहीं आपको कैसा सुनाए दे रहा होगा अब लेटेंसी शो कर रहा है आ गया है न तो यहां पे हम लोग जो लेटेंसी मिल रही है वह यह एफेक्ट यूज होने के कारण भी आसकती है इसको देखने के लिए हम लोग कैसे पता करेंगे कि जैसे इसको मैं ओफ कर देता हूं हालो हालो इसको मैं आफ कुए हम लोग इसको देखने के लिए हम लोग को हम लोग जो भेस्टी यूज करते हैं जो एक्षेक्ट यूज करते हैं डिकॉर्डिंग के समय तो उसके कारण भी हमको लेटेंसी आ सकती है तो इस चीज को दूर करने के लिए हमको यहां पे आप से की आपने यहां पर गौर किया होगा यहां देखिए यह एक बटन है ठीक है यह बटन जो आप मैं आपने यहां पर देखा यह इसके कारण यह जो है इसको हम लोग तो इस तरह से जो है आप यह ज़्यादा लग जाने के कारण भी यह हो जाता है तो इसको दूर करने के लिए हम लोग को क्या करना होगा हम लोगों को आप कि आप इसको दूर करने के लिए जैसे लेटेंसी को दूर करने के लिए यहां आपको सबसे पहले हम मिक्चर में चेक करेंगे हमको लेटेंसी अगर आ रही है तो किस चीज के कारन आ रही है कौन क्या करेंगे एक धिरी दबाएंगे या तो आप यहां से मिक्चर भी लेसकते हैं कि यहां से mixer ले सकते हैं कि यहां तेखिए हमारे जो भी लेसी जितने भी यहां फिरकवेंसी यह सब यहां पर सोकरते हें तो यहां पर आने के बाद आप यहां देख सकते हैं यहां पर यहां पर हमारा कितना सेकंड का लेटेंसी आ रहा है 2.7 मिली सेकंड का यह हमारे लेटेंसी यह में कुछ प्लगिंग के कारण आ रहे हैं तो इसको हटाने के लिए हम लोग सबसे पहले देख लेते हैं कि कौन सा एक जो मैंने लगाया है कौन सा एकल मैंने लगा दिया है ज्यादा लेटेंसी आ रहे है तो यहाँ पर हम लोग चेक करें गे यहां पर हम पर कंप्रियेंसर जो लगाया है उसके कारण आ रहा है 1.3 और का लेटेंसी मिली सेकंड का लेटेंसी और 1.3 आ रहा है यह लिमीटर मोनो जो मैंने लगाया है उसके कारान आ रहा है यानि टोटल मिला के 2.7 मिली सेकंड का यह लेटेंसी यह सो कर रहा है है का माल लिजिए अब अगर और कोई हम लोग यहां पर भेश्टी लगाते हैं मतलब और फिक्ट लगाते हैं तो हो सकता है और बर जागा तो इसको देखने के लिए एक आप लोग को दिखाने के लिए मैं एक और इसमें एड करता हूँ मतलब एक और एफेक्ट इसमें एड करता हूँ तो एक और एफेक्ट मैं यह अब देखिए क्या होगा इसको मैं मौनीटर को ओन करता हूँ जाते हैं इसको हटाते हैं और मोनीटर को ओन करता हूं हलो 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 आप देख रहें देख सकते हैं कितना अब इसको क्या करें golf या कि- इस लेटेंसी है पर यसको चेक करने के लिए पहले बंद इसको मह बंद कर देता हमही देख सफल मैं इसको आ उन कर vite देता हूं। तो यह लेटेंसी हो जागवा जयसे पहले था हुसे हो जागा ज्यूंत कर दो यहां कहुंड कर दोannel दो उन हमें सब любимेज कुछ छैसे ngay hallo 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 अभी देखे डवल आपको आज आ रहा हुए हुए मतलब लग रहा हुआ कि दो अदमी दोल रहे हैं कोडस टाइफ का है ना अभी मैं इसको आफ कर रहा हुँ यहां देखेगा यह मैंने off कर दिया अब देखिए आप देख रहे हैं कि आप equal आवा जा रहा है होगे जो हमारा duel आवा जा रहाई थी वह अब equal होगे úm होगे है थो हो क्या गया है इसको दवाने से आप देखते हैं यहाँ पर इसको क्लिक करता हूं और इसको क्लिक करने के बाद यहां देखिए जो भी लेटेंसी देने वाले प्लगिंग्स थे वो आफ हो गए यहां पर मैंने off नहीं किया यह खुद से खुद से off हो गया अब इसको मैं on करता हूँ दिखिएगा इसको on किया आथ अब यहाँ इसको देखिए यह खुद से on हो गये होगा अब latency भी देखे double आरा वह जागी ठीक पर अइसको करने से गायब हो जा रहा है मतलब सबसी हो जा, लाएफ हो जा रहा है तो कहने का मतलब यह है कि हमारा जो लेटेंसी है, वह इसको में अभी ठीक कर दिया लेकिन जो हमारा जो कुछ-कुछ ऐसे प्लगिंग से जिसको यूज करने के लिए यह जो मैंने इतना पयाने ठीक लगाया हूं और आपको मैं बताना चाहता हूं बता दूप कि आप जब भी रिकॉर्ड कि ईतनी को अगर सिंगर को अच्छा नहीं लग रहा है तो थोड़ासा आया कर सकते हैं कि इसमें आप डिय बगीरा यहाँ पह सकते हैं अग उसके बाद एक चीजा और बता दूंë मैं भूल गया था यह जो डिले रिभउव यह जो हमारा जो जैसे अभी जो हो रहा है तो इसको खुतम करने का एक और तरीका है जैसरे मिक्षर को मैं ऐन करता हूं इसमें कितना यहां हम यह जो है यहां पूरा लेटेंसी बता रहा कितना कितना है तो टूटल टूटल यहां जो है प्रो एल टू है जो कि शिक्स फोर पॉइंट नाइन मिलिसेकंड का लेटेंसी प्रो एल टू जो है इतना का लेटेंसी है तो इसको दूर करने के लिए हम लोग क्या करेंगे इसको पहले कट करेंगे उसके बाद यहां देखिए डिले का सेक्षन होता है यहां ध्यान दीजिएगा यहां पे तो यहां पे हम लोग क्या करेंगे वो जितना था उतना हम लोग जितना लेटेंची था 67.6 था तो 6 माइनस में कर देना है माइनस 67.6 यह हो गया इंटर अब देखिए इसको हम लोग सुनते हैं है94 यह लेटेंसी कम हो गया जो पहले जो लेटेंसी था उसमें थोड़ा सा इसमें फर्क परा है तो इस तरह से मैनेज किया जा सकता है वो उसको पूरी तरह से खतम नहीं किया सकता है तो recording करने का सही तरीका यही है कि जो आप effect को use कर रहे हैं वो आप recording करने के बाद apply किजिए recording पूरी तरह से हो जाए take खतम हो जाए take one take two take जो भी apply रहे है उसको खतम हो जाए उसके बाद last process जब आप mix या कुछ करते हैं तो अब आज को recording करने के बाद आप उसमें effect डाल सकते हैं कोई problem नहीं लेकिन recording करते समय सिर्फ आप delay reverb का use कीजिए और इस तरह से recording कीजिएगा तो आप अच्छा कर पाईएगा आज आज के लिए मैं इतना ही कहूंगा कि आप आपको किसी तरह का इसमें कोई doubt है कोई परेसानी है तो आप हमसे बात कर सकते हैं और comment में ज़ूर बताईएगा कि मेरा वीडियो कैसा लगा और आज के लिए इतना ही जैस्री राम जैस्री राम आप